Hello friends, welcome to Dronacharya Education. Friends, आज का इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Central University of Haryana का डिटेल एडमिशन के बारे में। यहाँ पर जो कि आपको रजिस्ट्रेशन का फ़ी जो कि आपको कितना पे करना है, कब जो कि यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन का डेट जो कि है ओपन रहेगा, इसका जो कि लिंक ओपन रहेगा एंड इसका जो कि आपका मेरिट लिस्ट कब आएगा, उसके बाद जो कि फर्स्ट राउंड सेकेंड राउंड या फिर आपका ऑफलाइन जो कि आपका स्पॉट एडमिशन होता है उसका डेट कब रहेगा, सब कुछ यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। सो दोस्तों, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, इसलिए आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो यहाँ पर हम देखें तो Central University of Haryana का डिटेल अपडेट के लिए आपको ऑफिशियल वेबसाइट जो क्या है रेगुलरली विजिट करते रहना है दोस्तों। इसका वेबसाइट का लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जो कि C U H dot S C dot in. Okay, तो यहाँ पर जो कि आपको एडमिशन 2023 एंड 24 में आना है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो एडमिशन 2023 एंड 24, इसमें जो कि आपको क्लिक करना है दोस्तों। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसका जो कि आपको जाना है पोस्ट ग्रेजुएशन में, तो पीजी प्रोग्राम में यहाँ पर आपको आना है। उसके बाद जो कि आपका रहेगा schedule of counselling programme through C U E T 2023। So दोस्तों, यहाँ पर आपका रहेगा डिटेल जो कि आपका शेड्यूल रहेगा आपका एडमिशन का काउंसलिंग प्रोसेस का। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन जो कि आपको जो कि करना होगा, यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। All the candidates are required to register themselves online on the university website. तो इस यूनिवर्सिटी का वेबसाइट में जो कि आपको करना होगा, इसका लिंक जो कि है यहाँ पर आपका ओपन होगा। कैसे, जो कि start of the online registration जो कि आपका रहेगा ये 24 जुलाई से ये स्टार्ट होगा, मंडे से स्टार्ट होगा ऑनवर्ड्स। इसका जो कि रजिस्ट्रेशन फी रहेगा 300 for except S C S T P W D and women candidates को छोड़ के बाकी सभी को जो कि आपको 300 जो कि आपको पे करना रहेगा। ये आपका रहेगा 24 जुलाई से 30 जुलाई इसका लास्ट डेट रहेगा। जो भी student Central University of Haryana में पढ़ना चाहते हो तो आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना रहेगा 300 का, ये आपको फ़ी दे के, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर हम देखें तो लास्ट डेट जो कि आपका रहेगा ये 30 जुलाई जो कि संडे रहेगा। And display of the merit list जो कि यूनिवर्सिटी का ही ऑफिशियल वेबसाइट, इसलिए जो कि आपको रेगुलरली विजिट करते रहना है। 31 जुलाई में जो कि ये डिक्लेयर हो जाएगा, ठीक है। लास्ट डेट रहेगा 30 जुलाई एंड इसका मेरिट लिस्ट आएगा 31 जुलाई में ये आपका आ जाएगा। उसके बाद जो कि आपका काउंसलिंग का प्रोसेस रहेगा, तो काउंसलिंग जो कि आपका रहेगा जो कि नेक्स्ट डे जो कि आपका रहेगा 1 अगस्त जो कि ये स्टार्ट हो जाएगा। Display of the category wise जो कि अलॉटमेंट लिस्ट जो कि यहाँ पर आपका रहेगा फर्स्ट अगस्त में ये आपका डिक्लेयर होगा। उसके बाद जो कि आपको ऑनलाइन में पेमेंट करना रहेगा Central University of Haryana का फर्स्ट राउंड का, फर्स्ट से लेकर 3 अगस्त जो कि आपको 3 दिन का समय यहाँ पर आपको दिया जाएगा पेमेंट के लिए। उसके बाद जो कि जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पर एडमिशन लेंगे या फिर नहीं लेंगे कुछ स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर आपका वैकेंट भी रहेगा सीट। तो इसका जो कि आपका डिस्प्ले ऑफ द वैकेंसी जो कि रहेगा 4 अगस्त में ये डिक्लेयर हो जाएगा। उसके बाद जो कि आपका सेकेंड काउंसलिंग का जो कि आपका डेट रहेगा, सेकेंड काउंसलिंग जो कि आपका रहेगा 5 अगस्त में रहेगा। इसका जो कि लिस्ट जो कि यहाँ पर आपका आ जाएगा फाइव अगस्त में आएगा। उसके बाद जो कि आपको ऑनलाइन पेमेंट करना होगा फाइव से लेकर सेवन जुलाई में आपको पेमेंट करना होगा। उसके बाद फिर भी यहाँ पर आपका सीट वैकेंट रहता है, कोई स्टूडेंट्स यहाँ पर आपका किसी दूसरे यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले जाते हैं तो Central University of Haryana में जो भी इनका मेरिट लिस्ट आएगा तो यहाँ पर वैकेंट हो जाएगा। तो वैकेंट में जो कि यहाँ पर आपका फिर से यहाँ पर आपका डिक्लेयर हो जाएगा नाइन अगस्त में ये सेकंड टाइम जो कि आपका वैकेंट सीट का जो कि यहाँ पर आपका लिस्ट जो कि डिक्लेयर हो जाएगा। उसके बाद जो कि आपका थर्ड काउंसलिंग होगा। सो नेक्स्ट यहाँ पर हम देखें तो थर्ड काउंसलिंग, सेकंड काउंसलिंग के बाद फिर भी सीट वैकेंट रहता है तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो कि आपका थर्ड काउंसलिंग होने वाला है इफ़ रिक्वायर्ड। यहाँ पर आपका सीट वैकेंट रहता है जो कि टेन अगस्त इसका डेट रहेगा। Display of the category wise allotment list जो कि यहाँ पर आपका टेन अगस्त में डिक्लेयर होगा। उसके बाद जो कि ऑनलाइन पेमेंट जो कि आपको करना होगा थर्ड राउंड का टेन से लेकर ट्वेल्व अगस्त के बीच में, ठीक। उसके बाद फिर भी सीट वैकेंट रहता है तो display of the vacant seat जो कि यहाँ पर आपका फोर्टीन अगस्त में डिक्लेयर होगा। And commencement of the classes जो कि यहाँ पर आपका रहेगा फोर्टीन अगस्त यहाँ पर आपका रहेगा। तो जो भी सीट यहाँ पर आपका वैकेंट रहेगा थर्ड काउंसलिंग के बाद, वहाँ पर जो कि आपका ओपन काउंसलिंग होगा, आपको जो है यूनिवर्सिटी को जाना होता है, फिजिकल काउंसलिंग जो कि यहाँ पर आपका होगा। ओपन और physical counselling for post graduate programme may be conducted for vacant seat if required. तो थर्ड काउंसलिंग के बाद फिर भी सीट वैकेंट रहता है तो जो कि आपका ओपन और फिजिकल काउंसलिंग होता है दोस्तों, आपको यूनिवर्सिटी में जाना होगा, वहाँ पर जो कि आपको ऑफलाइन में फॉर्म फिलअप करना होगा और वहाँ पर जो भी स्टूडेंट्स गए होंगे उनको लेकर जो कि आपका मेरिट लिस्ट फिर से डिक्लेयर रहेगा। तो दोस्तों ये था आपका कि Central University of Haryana का डिटेल प्रोसेस के बारे में, फर्स्ट, सेकंड या फिर थर्ड काउंसलिंग या फिर आपका ओपन काउंसलिंग का सब कुछ यहाँ पर हम डिटेल में देख चुके हैं दोस्तों Central University of Haryana का 2023 का एडमिशन प्रोसेस। तो आज का इस वीडियो में इतना ही था फ्रेंड्स। आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर लीजिएगा एंड चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस तरीके का इंपॉर्टेंट अपडेट पाने के लिए। So thank you friends, thank you for watching.